साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. राजपूत समाज से आने वाले व्यक्ति की जान की कीमत 50 लाख और उसी सेम घटना में पिछड़े वर्ग से आने वाले मंडल समाज के व्यक्ति की जान की कीमत महज 10 लाख। और यह भेदभाव उत्तर प्रदेश में होता तो योगी आदित्यनाथ के जातिवाद को लेकर के हंगामा मच जाता, मगर यह जातिवाद उत्तर प्रदेश में नहीं बल्कि यह जातिगत भेदभाव राजस्थान में हुआ है, जहाँ के मुख्यमंत्री हैं अशोक सिंह गहलोत। कहने को पिछड़े वर्ग से आते हैं, मौर्य, सैनी और माली समाज के लोग इनको अपना कुलभूषण बताते हैं, क्योंकि इन्होंने घोषणा की थी कि राजस्थान के हर स्कूल में सावित्रीबाई फूले की तस्वीर लगाई जाएगी। महज इतनी सी बात से खुश हो गए थे। तो ऐसे तो केंद्र सरकार और केजरीवाल सरकार दोनों ने ही घोषणा कर रखी है कि हर सरकारी ऑफिस में बाबा साहब की तस्वीर लगाई जाएगी। मौजूदा समय में कोई राजनीतिक दल ऐसा नहीं है जो बाबा साहब के सामने सर ना झुकाता हो। मतलब महज तस्वीर लगाने से, सर झुकाने से काम चलने वाला नहीं है। अब समय है कि अपनी हिस्सेदारी, भागीदारी और काम के आधार पर यह सुनिश्चित करिए कि कौन व्यक्ति वास्तव में किस वर्ग का हितैषी है और किसके लिए काम करना चाहता है। पूरी घटना राजस्थान के बीकानेर से है। जयपुर रोड पर खंडेलवाल मिष्ठान भंडार पड़ता है। वहाँ देर रात सिलेंडर फटने से आग लग गई और आग में जिंदा झुलस जाने की वजह से दो मजदूरों की मौत हो गई। राजस्थान के रहने वाले धन्ने सिंह, जो राजपूत बिरादरी के हैं, मजबूरी में बताना पड़ रहा है, और बिहार के रहने वाले राकेश मंडल, जो पिछड़ी जाति से आते हैं, ये इसलिए बताना पड़ रहा है क्योंकि इसी आधार पर दोनों के मुआवजे में भेदभाव किया गया। भारतीय जनता पार्टी का दोहरा और दोगला चरित्र देखिए, उसके तीन नेताओं को तकलीफ हुई, श्याम सिंह, भगवान सिंह, विजय सिंह, और धन्य सिंह के परिवार को लेकर के धरने पर बैठ गए। लेकिन यहीं पर दोहरा चरित्र सामने आया। धन्य सिंह के परिवार के लिए 60 लाख रुपए मुआवजे की मांग की गई, जिसमें बात 45 लाख रुपए के मुआवजे पर डन हुई। दरअसल ये मजदूर राजस्थान का रहने वाला था, इसलिए राजस्थान की चिरंजीवी योजना के तहत उसके परिवार को 5 लाख रुपए अतिरिक्त मिलेंगे। मतलब इस मजदूर के जान की कीमत 50 लाख रुपए भारतीय जनता पार्टी के राजपूत नेताओं ने तय करवाई। वहीं दूसरी तरफ राकेश मंडल बिहार का रहने वाला था, पिछड़ी जाति से आता था, उसकी पैरवी नहीं हो पाई तो उसके परिजनों को महज 10 लाख रुपए से संतोष करना पड़ा। 5 लाख रुपए जो चिरंजीवी योजना के मिलते हैं, चूँकि वो राजस्थान का रहने वाला नहीं था तो उसके परिजनों को वो 5 लाख भी नहीं मिलेंगे।
जातिगत आधार पर या क्षेत्र के आधार पर भेदभाव देखिए। सेम घटना में एक मजदूर की मौत होने पर 50 लाख रुपए, उसी दुर्घटना में दूसरे मजदूर की मौत होने पर महज 10 लाख रुपए। जब इस मामले में बीकानेर के स्थानीय मीडिया कर्मियों ने इन जातिवादी बीजेपी नेताओं से बात करने की कोशिश की तो श्याम सिंह का कहना था कि हम क्या कर सकते थे, राकेश मंडल के परिजन, उनके मामा 10 लाख रुपए में ही संतुष्ट हो गए। अब इसका जवाब तो राजस्थान की अशोक सिंह गहलोत सरकार को देना चाहिए। क्या मुआवजा इस आधार पर तय किया जाएगा कि समान घटना में किसका परिवार कितने मुआवजे पर संतुष्ट होता है? क्या मुआवजा इस आधार पर दिलवाया या दिया जाता है? अगर नहीं तो गहलोत सरकार को इस मामले में हस्तक्षेप करते हुए दोनों मजदूरों के परिजनों को समान मुआवजा दिलवाना चाहिए। यह घटना इस बात की गवाह है कि आपने बहुजन समाज के महापुरुषों को महज वोट बैंक का साधन मात्र बना करके रख दिया है। इसलिए विभिन्न राजनीतिक दलों को पता है कि बाबा साहब की मूर्ति लगा लो, उनको पूज लो, भले ही समाज के लोगों का हिस्सा काट लो, आरक्षण मार लो, नौकरियों में हिस्सा ना दो, यह संतुष्ट बना रहेगा। उसी तरीके से ज्योतिबा फूले, सावित्रीबाई फूले, संत गाडगे, बिरसा मुंडा, लाखन पासी, कर्पूरी ठाकुर से लेकर के विभिन्न बहुजन समाज के महापुरुषों का भी यही हाल है। सरकारों को बहुत अच्छी तरह से पता है कि जैसे बछड़े को आगे लेकर चलो, गाय पीछे पीछे आती है, वैसे ही इन समाजों को कुछ मत दो, महज इनकी जाति के महापुरुषों का झुंझुना थमा दो, वो बछड़े की तरह, वोट बैंक की तरह पीछे पीछे खिसक करके आ जाएंगे। इस धारणा को बदलना है और यह भी धारणा बदलनी है कि जाति के आधार पर फलाना व्यक्ति हमारी जाति का कुलभूषण है, उसके काम के आधार पर, विचारधारा के आधार पर तय करिए, वरना उस पर सवाल उठाइए कि तुम्हारे पिछड़े होते हुए भी तुम्हारे राज्य में मटकी जैसी घटना हो जाती है। अभी भी पिछड़े और दलित समाज के कई लोगों को राजपूतों के घरों के सामने हाथों में चप्पल जूते लेकर के निकलना पड़ता है, मूछें रखने पर हत्या हो जाती है। तो तुम्हारे पिछड़े में जन्म लेने से और दूसरे व्यक्ति के राजपूत होने से अंतर क्या रह जाता है? अगर अशोक सिंह गहलोत की जगह ठाकुर समाज का व्यक्ति या ब्राह्मण समाज का व्यक्ति महामुख्यमंत्री होता, तब भी तो यही भेदभाव हो रहा होता। तो तुम्हारे पिछड़े या दलित होने में और अन्य के सवर्ण होने में कुछ तो अंतर होना चाहिए, और वो अंतर महज भाषणों में नहीं बल्कि कार्य व्यवहार में दिखाई देना चाहिए। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।